नमस्कार किसान साथियों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian Kisan help में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आलू की फसल के बारे में कि अगर आपकी आलू की फसल 80 से 90 दिन की हो गई है उस समय हमें क्या करना चाहिए, क्योंकि इस स्टेज पे आलू के कंद का जो है आकार टेढ़ा बेढ़ा होने लगता है और उसमें आलू के कंद जो है फटने लगते हैं। तो इस समस्या का निदान के लिए हमें कौन सी दवा का उपयोग करना चाहिए और क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल Indian Kisan Help को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और साथ में बेल आइकन अवश्य प्रेस कर लें ऐसी खेती संबंधी जानकारी यूट्यूब पर सबसे पहले पाने के लिए। तो किसान साथियों, पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि अगर आपकी आलू की फसल पैंसठ से सत्तर दिन की हो गई है तो उस समय हमें आलू का आकार बड़ा करने के लिए किस दवा का उपयोग करना चाहिए। यदि आपने वीडियो को नहीं देखा तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वीडियो को वहां से देख सकते हैं। और अब हम बात करेंगे कि अगर आपकी आलू की फसल नब्बे दिन की हो गई है उस समय हमें क्या करना चाहिए अपने आलू की फसल से अच्छा उत्पादन लेने के लिए। तो इस समय हमें अपनी फसल में बोरान 500 ग्राम प्रति एकड़ के दर से और उसके साथ में कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का उपयोग करना चाहिए अपनी आलू की फसल में। और बोरान के साथ में एक कीटनाशक एमामेक्टिन बेंजोएट का भी उपयोग कर लेना चाहिए अपने आलू की फसल में। बात करें कि इसके उपयोग से हमें क्या बेनिफिट मिलेगा, तो एमामेक्टिन बेंजोएट का उपयोग करने से आलू छेदन या फिर तना छेदन की जो समस्या होती है वो काफ़ी हद तक दूर हो जाती है, क्योंकि इसमें जो इंसेक्ट होता है तना छेदक वो इससे कंट्रोल हो जाता है और हमारा आलू जो है सुरक्षित बना रहता है। और बात करें यदि कॉपर ऑक्सीक्लोराइड की, तो कॉपर ऑक्सीक्लोराइड से जो भी फंगस डिजीज होते हैं वो हमारे दूर हो जाते हैं, जिससे आलू का पौधा जो है स्वस्थ रहता है। और बात करें अगर हम बोरान की, तो बोरान का उपयोग करने से आलू की फसल में कंद चटकने की समस्या यानी कि कंद जो फट जाता है वो समस्या काफ़ी हद तक दूर हो जाती है और आलू का आकार बिल्कुल अच्छा हो जाता है, सुडौल रहता है और आलू चमकदार मिलता है देखने को। इसलिए हमें इन तीनों दवाओं का कॉम्बिनेशन बना के अपने आलू की फसल में इस स्टेज पे अवश्य स्प्रे कर देना चाहिए। बात करें इनके डोज की, तो 500 ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड प्लस 500 ग्राम बोरान और उसके साथ में 100 ग्राम एमामेक्टिन बेंजोनेट किसी अच्छी कंपनी का लेना है और आपको 200 लीटर पानी के साथ में एक कॉम्बिनेशन बना के अपनी आलू की फसल में स्प्रे कर देना है। अगर आप आलू की इस अवस्था में इस कॉम्बिनेशन का यूज कर लेते हैं तो आपके आलू की फसल में कंद छेदन और सड़न और उसके साथ में आलू के फटने की समस्या काफ़ी हद तक दूर हो जाएगी और आपको अच्छे आकार में आलू का साइज मिल जाएगा और चमकदार आलू देखने को मिल जाएगा और आपके आलू की अच्छी फसल देखने को मिल जाएगी आपको। यही सब थी जानकारी आलू की फसल में नब्बे दिन की स्टेज पे दवाओं को लेकर। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से आप हमें बता सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिए और दोस्तों में शेयर करिए। तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।